नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रिया चक्रवर्ती का कहना है कि उन्हें अभी भी इंडस्ट्री में काम मिलने में दिक्कत हो रही है। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर उन्हें अपनी फिल्म में कास्ट करने से बचते हैं, लेकिन उन्हें उम्मीद है कि ये सारी चीज़ें जल्द ही सामान्य हो जाएगी। रिया ने यह भी बताया कि सोशल मीडिया पर उन्हें बहुत ट्रोल किया जाता है, लेकिन परिवार के सपोर्ट से वो इन चीज़ों का सामना बहादुरी से करती है। दरअसल रिया की गिरफ्तारी सुशांत सिंह की आत्महत्या के बाद ड्रग्स मामले में 8 सितंबर 2020 को हुई थी। उन पर सुशांत तक ड्रग्स पहुंचाने का आरोप था। उन्हें 28 दिन तक बाइकुला जेल में रहना पड़ा था। जेल से बाहर आने के बाद वो फिल्म चेहरे में दिखी थी, जिसे दर्शकों ने खासा पसंद नहीं किया था। एक इंटरव्यू में रिया ने बताया कि अभी भी उनके मन में डर का शक है, लेकिन उम्मीद है कि सब जल्द ठीक हो जाएगा। उनका कहना है कि पहले से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ठीक भी हो गई है। उन्होंने आगे कहा कि ट्रोलर्स भी पहले की तुलना में शांत हो गए हैं। ड्रग्स केस में जमानत मिलने के बाद भी उन्हें जमकर ट्रोल किया जाता था। उन्होंने ये भी स्वीकारा कि सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा ट्रोल होने वाली शख्सियतों में से एक है। हालांकि वो परिवार की मदद से इसका बहादुरी से सामना करती है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।